और अब खबर 36 गर की राजधानी राइपूर से जहाँ पर एक नव विवाहिता की संदिक परस्तितियों में मौत हुई है परजिरू ने अस्पताल में इसके बाद हंगामा किया बताया जो रहा है कि नव विवाहिता के परजिनों का ससुराल वालों पर आरूप भी है कि मालसिक और शारेरी गुरूप से नव विवाहिता को प्रतारिक किया जो रहा था ससुराल वालों ने बीती रात नीजी अस्पताल में नव विवाहिता को भरती कराया था भरती कराने के मृतिकों के परिजनों को सूचना दे दी गई थी गुबरनावापारा निवासी ओमा श्रंकर भीन जेकर से बताया जा रहा है कि विवाहा कुछ महीने पहले ही हुआ था मई 2024 में ही शादी हुई थी टिक्रापारा पुलिस फलहाल मौके पर मौजूद है तैसीन जैती हमारे सब बादाता हमारे साथ जो रहे हैं क्या है दरसल ये पूरा मामला और इस तरीके के उसने शिकायत उसमें अप्तिवरे परिजनों से की थी उसके बाद जो है कल रात में जो मौके की जिठानी है उसके द्वारा परिजनों को फोन किया गया है कि उसके अज़ानक तव्यव कराब हुई है और राइपुर के पशपड़ी नाका इस्टिद जो नीजी अस्पताल है वहाँ पर बक्ति कराया गया है आनन फानन में परिजन पहुचे आदी रात में और वहाँ पर जब देखा तो सुबह उसकी जो है डॉक्तर ने उसको मुलत गोशित कर दिया अभी हाला कि मत्यों के कारण इसमें इसमें नहीं हुआ है अब पुरीस का कहना है कि पोस्टमाडम के बाद इसमें क्लियर उपाएगा कि क्या कारण इसमें सामने आया लेकिन क्या कोई जानकारी सामने निकल कर आई है तेसीर की किन परस्थितियों में अस्पताल ले जाया गया था क्या डॉक्टरों से कोई जानकारी अब तक सामने नहीं आई है। जब उन्हें पहुंचे हैं तो आज सुबह उसकी वह बत्तियों हो चुकी थी और अभी फिलाल टिक्राबा ठाना पुलिस मौके पहुची है अस्पताल में पहुची है और वहां परीजनों से बादशीत कर रही है और शाव का पज़वा मकर प्येम के लिए उसको रवाना लेकिन पूचताच में ही पूरा खुलासा हो पाएगा और इसके साथी पोस्त मौटम रिपोर्ट भी इसमें काफी एहम भोमी काने पाएगा खबर पर नज़र बना कर रखेगा आप तैसीन फलाल तमाम जानकारी के लिए शुक्रे आपका